नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel health tips in Hindi में। दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो खास पुरुषों के लिए है, क्योंकि आज मैं बताने वाली हूँ पुरुषों की हेल्थ से जुड़े कुछ खास टिप्स जिससे वो अपनी हेल्थ को अच्छा बनाए रख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आप हमारी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें और हमारे साथ जुड़े रहें। दोस्तों, आधुनिक जीवन शैली पुरुषों के स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव डाल रही है। ऐसे में पुरुषों को अपने स्वास्थ्य के बारे में पहले ही सचेत हो जाना चाहिए, इससे पहले कि उनके खान पान या दैनिक जीवन की कोई आदत उन्हें बाद में महंगी पड़ जाए। अगर आप अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक नहीं होंगे तो आपको किसी न किसी बीमारी का सामना करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे टिप्स जो पुरुषों के लिए काफ़ी उपयोगी हैं। नंबर एक, आपको अपने नाश्ते में दो केले ज़रूर शामिल करने चाहिए। केले दिन भर आपके काम करने की ऊर्जा बरकरार रखेंगे और साथ ही दिल की कई बीमारियों से भी आपको दूर रखेंगे। नंबर दो, जंक फ़ूड के नियमित सेवन से शुक्राणुओं की गुणवत्ता में कमी आती है, इसलिए अगर जंक फ़ूड आपके दैनिक भोजन का हिस्सा है तो आपको अपनी इस आदत को जल्द से जल्द अलविदा कह देना चाहिए। नंबर तीन, अगर आप बहुत अधिक पैकिंग फ़ूड खाते हैं तो आपको अपनी इस आदत को बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि ऐसे फूड्स में ऐसे मेटल्स का उपयोग किया जाता है जो पुरुषों के लिए अच्छे नहीं होते। नंबर चार, व्यायाम या सैर के बिना खुद को स्वस्थ रखने की कोशिश करना मूर्खतापूर्ण प्रयास है, इसलिए अगर आप खुद को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो व्यायाम या सैर को अपने दैनिक जीवन में शामिल जरूर करें। नंबर पाँच, soda, coffee, red meat, chips इत्यादि का कभी कभार ही सेवन करें, क्योंकि इनका नियमित सेवन आपको लंबे समय में नुकसान ही पहुंचाएगा। नंबर छः, खाने में अच्छी गुणवत्ता वाले तेल का इस्तेमाल करें। खराब गुणवत्ता वाले तेल पुरुषों के लिए नुकसानदायक होते हैं। नंबर सात, मोटापा पुरुषों की यौन क्षमता पर भी नकारात्मक प्रभाव डालता है, इसलिए मोटापे से खुद को दूर रखें। नंबर आठ, अगर व्यायाम करने के लिए आपके पास समय नहीं है तो घर और दफ्तर में लिफ्ट की बजाय सीढ़ियों का इस्तेमाल करें। नंबर नौ, अपने खाने में मौसमी फल और मौसमी सब्जियों को शामिल करें। यह आदत आपको स्वस्थ रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। नंबर दस, सुबह नाश्ता जरूर करें और ध्यान रखें कि रात का खाना हल्का होना चाहिए। डिनर आठ बजे तक कर लेना चाहिए और खाना खाते समय रोटी और चावल दोनों का एक ही समय पर इस्तेमाल ना करें। नंबर ग्यारह, वह व्यक्ति स्वस्थ रह सकता है जो सुबह जल्दी उठता हो, तो अगर आपको भी देर से उठने की आदत है तो जल्द ही अपनी इस आदत को बदल डालिए।
नंबर बारह, सलाद और अंकुरित अनाज को अपने भोजन का हिस्सा ज़रूर बनाएँ। नंबर तेरह, तेलों की मालिश बालों और पूरे शरीर में सप्ताह में कम से कम तीन बार ज़रूर करें। नंबर चौदह, अनावश्यक रूप से दूसरों की ज़िम्मेदारी ना उठाएँ, पैसा कमाने वाली मशीन ना बने, घूमने भी जाएँ और अन्य गतिविधियों के लिए भी समय निकालें। रविवार का समय खुद को दें। नंबर पंद्रह, लैपटॉप को जांघों पर रखकर काम ना करें, इससे पौरुष क्षमता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, इससे आप नपुंसक भी बन सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे Health Tips जिनकी मदद से पुरुष अपना स्वास्थ्य बनाए रख सकते हैं। आपको ये हेल्थ टिप्स कैसे लगे प्लीज़ हमें कमेंट कर ज़रूर बताएँ। हम आप तक ऐसी ही नई और अच्छी जानकारियाँ पहुँचा सके, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक व शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। हम आपसे जल्दी ही मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।